हेलो दोस्तों, welcome to zero I S. Zero I S में आपका स्वागत है दोस्तों। हम लोग MRUNAL SIR का ECONOMY कर रहे थे, हम लोग पार्ट 22 तक कर चुके हैं, है ना। ये लेक्चर हिंदी और इंग्लिश दोनों में है दोस्तों। इस लेक्चर को प्रेजेंट कर रहा हूँ मैं, मेरा नाम rahulbarnwal है दोस्तों। मैं epfo में एक सिलेक्टेड ऑफिसर हूँ। साथ ही साथ मैंने UPSC का मेंस 2020 में और UPPCS का मेंस 2021 में दिया है दोस्तों। ये जो कोर्स है MRUNAL SIR का ECONOMY का, ये आपके प्रीलिम्स में तो लगभग 15 से 20 क्वेश्चन आपका ECONOMY से आता है। तो उसमें इस पीडीएफ को पढ़ने के बाद और लेक्चर अटेंड करने के बाद आप आराम से 80 से 90% क्वेश्चन इकोनॉमिक्स के अटेम्प्ट कर पाएंगे, ठीक है। साथ ही साथ epfo में भी आपका जीएस का पोर्शन आता है, उसमें इकोनॉमिक्स एक मेजर पोर्शन होता है जिसमें द-, 8 से 10 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो उसको सही करने के लिए भी आपको इकोनॉमिक्स पढ़ना होगा और इससे अच्छा लेक्चर और इससे अच्छा पीडीएफ आपको कहीं नहीं मिलेगा दोस्तों, ठीक है। एक बार आप पढ़िए इसको, लेक्चर अटेंड कीजिए, उसके बाद देखिए कितना मज़ा आएगा। सबसे पहले आप लेक्चर सुनिए, फिर पीडीएफ पढ़िए, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। फिर हम लोग 500 क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों इकोनॉमिक्स से, है ना। तब आपको पता चलेगा, पूरा आपका ECONOMY रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं सर MRUNAL SIR का लेक्चर, है ना, पीडीएफ, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये लेक्चर नंबर 23 है, ये MRUNAL SIR का पीडीएफ है। इसका ऑलरेडी मैं टेलीग्राम चैनल पे इसको दे दिया हूँ, है ना। ये जीरो IAS का चैनल है, इस लेक्चर को प्रेजेंट कर रहा हूँ मैं, मेरा नाम rahulbarnwal है दोस्तों, ठीक है। तो अभी तक हम लोग 560 पेज के आसपास कंप्लीट कर चुके हैं। ये पेजेस टोटल 1000 पेज का है और हम लोग जो जिससे 80% से ऊपर क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों उतना हम लोग कर चुके हैं, ठीक है। बाकी जो 20% के क्वेश्चंस आ रहे हैं उसको भी करना ज़रूरी है, क्योंकि हम चाहते हैं कि एक भी क्वेश्चन जो है आपका ना छूटे, है ना। तो हम लोग 559 पेज तक कर चुके हैं, तो 560 पेज से आज हम लोग देखेंगे दोस्तों। तो चलिए देखते हैं। हम लोग देख रहे थे एग्रीकल्चर, उसमें हम लोग कर रहे थे, ठीक है। तो उसमें फूड इन्फ्लेशन करेंगे दोस्तों, जो खान खाद्य सामग्री पे जो महंगाई हो जाती है उसके लिए। तो देखिए जो central consumer food price index है वो जारी कौन करता है दोस्तों, एनएसओ, ठीक है। तो देखिए जो महंगाई का दर है दोस्तों, है ना, वो अप डाउन अप डाउन रहा है, ठीक है। मतलब कभी भी ऊपर भी नहीं रहा है, कभी भी नीचे भी नहीं रहा है, ठीक है। तो जिस तरह किसी भी चीज़ का दो कारण होता है दोस्तों, एक होता है डिमांड साइड, मांग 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 की तरफ से, और दूसरा होता है आपूर्ति की तरफ से। अगर मान लीजिए खाने वाले डिमांड ज़्यादा करने लगे टमाटर का, तो टमाटर का रेट बढ़ जाएगा, सिंपल सा चीज़ है। तो लोगों का अगर इनकम बढ़ता है तो उनका भी खाद्य डिमांड भी बढ़ेगा, तो उससे महंगाई होगा। दूसरा सप्लाई साइड, किसी चीज़ का सप्लाई अगर कम कर दो, टमाटर लोग डिमांड, टमाटर का डिमांड वही है, लेकिन अगर टमाटर का आपूर्ति कम हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, उससे भी महंगा हो जाएगा, है ना। अगर फसल बर्बाद हो जाएगा तो महंगाई हो जाता है, ठीक है। या कोई काला कालाबाजारी करेगा तो सामान का जो है सप्लाई कम हो जाएगा, आपूर्ति कम हो जाएगा, तो उससे भी जो है आपका महंगाई बढ़ेगा दोस्तों, ठीक है। चलिए तो ये हो गया फूड इन्फ्लेशन। आप उसी तरह दाल की कमी के कारण जो है होता है महंगाई, ठीक है। इसे उतना आपको जानने का ज़रूरत नहीं है, इसको आप छोड़ सकते हो, ठीक। चलिए जो मेन था क्यों महंगाई होता था वो आप समझ चुके हो। तो एक कॉन्सेप्ट होता है दोस्तों जिसको बोलते हैं कॉब वेब साइकिल, सिंपल सा चीज़ है, इसको बता देते हैं आपको, ठीक है।
इसको हिंदी में बोलते हैं मकड़ी का जाला। जिस तरह मकड़ी अपने जाले में फंस जाती है, है ना, कभी कभी मर भी जाती है, उसी तरह देखिए मान लो किसी साल प्याज का दाम जो है सौ रुपया हो गया, बढ़ गया, पहले पचास पच्चीस रुपये था, अब बढ़ के सौ रुपया हो गया। तो किसान सोचा यार पिछले साल तो प्याज बहुत ज़्यादा रेट पे बेचा था, तो क्यों ना जो है इस बार प्याज लगाया जाए। तो क्या होगा, सब किसान प्याज लगाने लगेंगे, बहुत सारे किसान। तो अब क्या हो गया, प्याज का सप्लाई बढ़ गया, पहले कम प्याज था तो सौ रुपये में मिल रहा था, तो इसी सोच के किसान सोचे कि यार अगले साल फिर सौ रुपये मिलेगा, तो क्यों ना इस साल प्याज लगाया जाए। इससे क्या होगा, सभी किसान प्याज लगाएंगे तो प्याज का सप्लाई आपूर्ति बढ़ जाएगा, ठीक है। और किसी चीज़ की जब आपूर्ति बढ़ जाती है तो उसका दाम क्या हो जाता है दोस्तों, घट जाता है। इससे किसानों को क्या होगा, लॉस। तो किसानों क्या हो गया, अपने ही जाल में फंस गया। इसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं काउब वेब साइकिल। सिंपल है, बहुत आसान है, ठीक है ना। उसी तरह से फिर अगले साल लगेगा किसान को यार कि दाम जो है घट रहा है, तो फिर क्या करेगा वो, नहीं लगाएगा प्याज को, फिर अगले साल फिर दाम बढ़ जाएगा। तो इसी को बोलते हैं जो अपने ये जो होते रहता है अप डाउन अप डाउन, उसी को कॉब वेब साइकिल बोलते हैं दोस्तों। सिंपल सा टर्म है, समझने बस आपको मीनिंग समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो महंगाई का जो कारण होता है दोस्तों, एक तो होता है जनरल कारण, एक डिमांड, डिमांड किसी चीज़ का बढ़ जाएगा तो बढ़ जाएगा महंगाई, सप्लाई ये हम लोग देख लिए। पल्सेस उसी तरह दाल का भी होता है, दाल अगर एमएसपी पे दाल अगर बढ़ा नहीं, दाल पे अगर एमएसपी सरकार बढ़ा देगा, या कॉब वेब मैकेनिज्म भी होता है कि किसी आप देखे होगे दाल कभी दो सौ रुपये तीन सौ रुपये होगा, फिर किसान उसको लगा देगा, फिर अगले साल प्राइस कम हो जाएगा, तो इसको कॉब वेब बोलते हैं। एडिबल ऑयल आप समझते हो, जो सरसों तेल हो गया, बादाम का तेल हो गया, वो सब जो है उसका भी डिमांड बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि जंक फूड बढ़ रहा है, फास्ट फूड बढ़ रहा है, तो एडिबल ऑयल में बनता है, है ना। तो इसको करने के लिए सरकार एक मिशन लेके आई है, national mission on edible oil and oil palm. हम लोग इसको देखेंगे दोस्तों आगे। टमाटर के लिए, ठीक है, बीमारी भी होता है टमाटर में से, टमाटर में तो उससे टमाटर नुकसान हो जाएगा, तो टमाटर ख़त्म हो जाएगा टमाटर, तो उससे भी हमारा क्या हो जाएगा, महंगाई आएगा। ग्लोबल वार्मिंग होगा, उससे भी टमाटर खत्म हो जाएगा ख़राब, तो उससे भी महंगाई बढ़ेगा। तो इसको कम करने के लिए सरकार लेके स्कीम आई है टॉप, टोमेटो ऑनियन एंड प्याज, ये स्कीम लेके आई है, ठीक है। टोमेटो ऑनियन एंड एक और कुछ है, पी का मतलब देखेंगे क्या है, टोमेटो टी से टोमेटो, ऊपर ऑनियन और पी से पता नहीं क्या है, ठीक है, शायद पोटैटो है कि क्या है, देखेंगे अभी, ठीक है। ऑनियन प्याज के लिए क्या है, तो आपको पता है कि सीजन टू सीजन वेरी करता है, सड़ने गड़ने का भी चांस होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जिसके कारण महंगाई जो है बढ़ता है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ये सब आपको जानने का ज़रूरत नहीं है, ठीक। ये सब जो टॉपिक है दोस्तों वो आपको उतना जानना जरूर, मोटा मोटी आपको समझ में आना चाहिए, ये सब ऐसे ही टॉपिक है, ठीक है। ये आपको दिखाया किस तरह से प्राइस अप डाउन हुआ है, नॉट सो इम्पोर्टेंट, ठीक है। काटो आगे बढ़ो।
ये सब काम का नहीं है। उसी तरह प्याज में फूड इन्फ्लेशन होता है, क्यों होता है? सिंपल सा बात है, डिमांड सप्लाई का खेला है, ठीक है। एक ही याद रखोगे, प्याज का सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर कौन है दोस्तों? लार्जेस्ट प्रोड्यूसर आपका महाराष्ट्र, ठीक है। भारत में सबसे बड़ा प्याज का मार्केट भी महाराष्ट्र में है, ठीक है। बस मोटा मोटी याद रखोगे। उसके बाद देखिए प्याज के महंगाई में रोकने के लिए सरकार क्या करेगा? सिंपल सा फॉर्मूला है, सप्लाई को कम कर दो, ठीक है ना, तो हो जाएगा। तो सप्लाई कम कैसे होगा? ठीक है, सरकार बैन कर देगी कि जो है ऑनियन का, का जो प्राइस बहुत क्या हो गया था, घट गया था, है ना, तो उसके एक्सपोर्ट पे सरकार अगर बैन कर देगी तो प्याज क्या होगा दोस्तों? मान लीजिए प्याज का दाम बहुत ज़्यादा हो गया, इसका मतलब क्या है, डिमांड उसका ज़्यादा है और सप्लाई क्या है, कम है। तो सप्लाई कम है इसका मतलब क्या, आपूर्ति कम है। तो आपूर्ति अगर बढ़ाना है तो सरकार ये बोले कि हम उसके एक्सपोर्ट पे, हम उसके निर्यात पे बंदी करते हैं, तो सप्लाई क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, तो इससे महंगाई जो है कंट्रोल में आ जाएगा। तो सिंपल सा फंडा है, इसके लिए आपको कुछ ये सब जानने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एक चीज़ है दोस्तों वो आपको जानना चाहिए, उसको बोलते हैं प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड। देखिए दोस्तों, किसी भी चीज़ का जब अगर प्राइस बहुत ज़्यादा हो जाता है तो आरबी तो सरकार उसको कंट्रोल करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ जो कंज्यूमर अफेयर्स है, उपभोक्ता मंत्रालय, उसके अंदर एक फंड है जिसका नाम है प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड, मूल्य स्थिरता कोष, है ना। इसमें सरकार क्या करती है, जो भी सरकार का पास डिपार्टमेंट होगा, ठीक है, तो अपने उसको प्याज वो अपने फंड से निकालती है, प्याज निकालेगी और मार्केट में उसको बेचती है। इससे क्या होगा, प्याज का सप्लाई बढ़ जाएगा और महंगाई क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। सिंपल सा फंड है, उसी को बोलते हैं प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड, ठीक है, समझ में आया। तो सरकार क्या करेगी, दूसरे देश से प्याज व्याज लेती है और इंडिया में अगर प्याज का कमी है और महंगाई बहुत ज़्यादा है तो प्याज ले लेगी सरकार इस कोष से और वही वाला प्याज इंडिया के मार्केट में बेचेगी, तो उसे सप्लाई बढ़ जाएगा। सप्लाई किसी चीज़ का बढ़ता है तो महंगाई कम हो जाता है। तो आपको प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड याद रखिएगा, कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री के अंडर में, बाकी ये सब जानने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसका प्याज कितना दिया हुआ है, प्याज वाला समझ लो, डिमांड सप्लाई किसी भी चीज़ का अगर बढ़ता है तो प्राइस तो डिमांड सप्लाई का खेला है बस, और कुछ नहीं। मैंने बता दिया कि डिमांड सप्लाई, बस उतना आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद ये आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना, ठीक है। ये concept electronic vaccine intelligence network, ये किसका है दोस्तों, हेल्थ मिनिस्ट्री का है, नाम ही है वैक्सीन। तो वैक्सीन से जितना भी गुप्त जानकारी है, जो भी तरीका है कि कहाँ कहाँ वैक्सीन कहाँ कहाँ स्टोर है, उससे वैक्सीन के सप्लाई को हम लोग रेगुलेट करते हैं, मॉनिटर करते हैं। सिंपल सा फंडा है, ठीक है। चलिए, उसका ये जानने की ज़रूरत नहीं है। महंगाई को खाद्य महंगाई को कम करने के सरकार ने क्या क्या इनिशिएटिव लिया है। एक लिया है M E P. M E P का मतलब है मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस। कहने का मतलब ये है कि न्यूनतम निर्यात मूल्य, कोई भी आदमी है, व्यापारी है, ठीक है, उसको अगर प्याज का वो बिजनेस करता है और वो भी अगर प्याज उसको बाहर बेचेगा तो इंडिया में क्या होगा, सप्लाई कम हो जाएगा, हो जाएगा ना, इंडिया में क्या हो जाएगा, सप्लाई कम हो जाएगा, इंडिया में क्या हो जाएगा, आपूर्ति कम हो जाएगा। जब किसी चीज़ का आपूर्ति दोस्तों कम होता है तो इन्फ्लेशन बढ़ता है, इन्फ्लेशन क्या होता है, बढ़ता है, महंगाई क्या होता है, बढ़ता है। तो अगर महंगाई को कम करना है तो सरकार ये कर दे कि सरकार ये तो नहीं कर सकती यार एक्सपोर्ट पे हम पूरा बैन करते हैं, नहीं, सरकार ये कर दे कि देखो अगर तुमको इतना पैसा बाहर में मिलेगा तभी तुम एक्सपोर्ट करोगे। इससे क्या हुआ, सरकार ने डिसाइड कर दिया, उसको बोलते हैं मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस, कि कोई भी कमोडिटी को इतने रेट से कम में तुम बाहर एक्सपोर्ट नहीं करोगे। इससे क्या होगा, सप्लाई बढ़ेगा और महंगाई कम होगा, सिंपल सा फंडा है। उसी तरह मिनिमम इंपोर्ट प्राइस है कि ये वो प्राइस होता है जिसके नीचे आप कोई भी कमोडिटी को इंपोर्ट नहीं कर सकते, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, इंपोर्ट प्राइस। कोई भी चीज़ है अगर किसी को इंपोर्ट करना है, मान लो वो बहुत कम रेट में होगा तो वो इंपोर्ट कर लेगा, इंपोर्ट करेगा तो भारत का जो लोकल इंडस्ट्री है दोस्तों वो खतरे में हो जाएगा कि नहीं। मान लो चाइना बोले कि हम ईयरफोन दस रुपये में बेच रहे हैं, भारत में ईयरफोन जो इंडस्ट्री बना रहा है वो पचास रुपये में बना रहा है, तो कोई आदमी अगर दस रुपये में इंपोर्ट करेगा तो ये वाला इंडस्ट्री इंडिया तो गया। तो उस समय भारत बोलता है कि देखो अगर कम से कम इतने रेट होगा तभी तुम इंपोर्ट कर सकते हो, अगर ये पचास रुपये लोकल इंडस्ट्री में है तो बाहर से तुम ये नहीं कि दस रुपये में ले लो, तुमको मिनिमम कम से कम भैया इतना से होगा, उससे बियॉन्ड तुम जो है नहीं कर सकते हो, ठीक है, इसके नीचे आप प्राइस को नहीं कर सकते, मतलब चालीस रुपये में आप इंपोर्ट कर लो, उससे नीचे आप नहीं कर सकते हो, उसी को बोलते हैं मिनिमम इंपोर्ट प्राइस, ठीक है। तो सरकार डिसाइड करता है काली मिर्च पे और अरेका नट माने सुपारी उपाड़ी पे, ठीक है। उसके अलावा और भी कुछ स्कीमें हैं, इसका नाम है ओ एम एस एस, ठीक है। ओ एम एस एस मतलब ओपन मार्केट सेल स्कीम, ठीक है। जब महंगाई होता है तो आपको पता है कि जो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है दोस्तों, इसके पास बड़ा बड़ा गोदाम है अनाज का, तो यह क्या करता है, सप्लाई बढ़ाता है, मतलब खुले मार्केट में अनाज को बेचेगा। जब भी अनाज को बेचेगा तो अनाज में अनाज का सप्लाई बढ़ेगा, उसे प्राइस क्या होगा, कंट्रोल में आएगा। उसी को बोलते हैं O M S S. Full form आपको नहीं आएगा, बस आप याद रखिए, ओपन मार्केट सेल स्कीम, जहाँ पे आर जो एफ सी आई होता है अपने खजाने से अपने अनाज का जो गोदाम है उससे अनाज निकाल के मार्केट में बेचता है, तो मार्केट में सप्लाई बढ़ेगा, सप्लाई बढ़ेगा तो महंगाई कम हो जाएगा। बस आपको इतना ही याद रखना है। और एफ सी आई के बारे में मैंने बता दिया, एक वैधानिक बॉडी है जो food corporation of India act के अंडर जो है नाइनटीन उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में बनी थी। काम क्या है, वही एम एस पी पे को पे खरीदना, ठीक है, और पी डी एस के थ्रू जो है स्टेट गवर्नमेंट को बेचना, सिंपल सा फंडा है। तो जब नॉर्मल कंडीशन होता है तो गरीब आदमी को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के अधिनियम के तहत एक रुपये, दो रुपये, तीन रुपये में आपको मोटा अनाज ये सब चावल और गेहूँ मिलता है। लेकिन जब महंगाई बहुत ज़्यादा होता है तो सरकार क्या करता है, ओपन मार्केट सेल स्कीम से अपने तिजोरी से अनाज जो है बेचता है ताकि महंगाई कम हो। सिंपल सा चीज़ है, ठीक है।
उसके बाद ये सब छोड़िए, और भी चीज़ है, प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड मैंने बता दिया है ना, ये फंड जो है सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ठीक है, कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री है, ये सब बता दिया। तो ये जो फंड है दोस्तों, मूल्य स्थिरीकरण कोष, पूरा पैसा कौन देता है? भारत सरकार, ठीक है। तो जब भी मार्केट में टमाटर का प्राइस या किसी चीज़ का प्राइस बहुत अप डाउन होता है, ठीक है, जनरली किसके लिए? पल्सेस के लिए, वेजिटेबल्स के लिए। तो जब भी अप डाउन होता है तो आरबी ये इस कोष से, ये जो कोष है हमारा प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड, ठीक है, इस कोष से सरकारी संस्था को लोन दिया जाता है और वो संस्था विदेशों से टमाटर वमाटर खरीदती है, जो चीज़ भी, चाहे वो वेजिटेबल्स हो या वो दाल हो, खरीदती है और फिर इंडिया के मार्केट में उसको देती है। तो इस इंडिया का सप्लाई बढ़ेगा तो हमारा महंगाई कम हो जाएगा, उसी को बोलते हैं प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड, ठीक है, सिंपल सा चीज़ है। चलिए उसी तरह ऑपरेशन ग्रीन है, एक स्कीम है जिसको बोलते हैं टो, टोमेटो ऑनियन प्याज, ठीक है। तो ये किसके जैसा है दोस्तों? ये है प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के जैसा है, जिसको हम लोग आने वाले लेक्चर में पढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं एडिबल ऑयल के लिए, खाद्य तेल के लिए क्या क्या सरकार की है उसके महंगाई को कम करने के लिए, ठीक है। तो इंडिया आपको पता है पूरे विश्व में सबसे बड़ा इम्पोर्टर है वेजिटेबल ऑयल का, हम लोग पढ़े हैं। तो इंडिया का जो इम्पोर्ट ऑफ ऑयल है दोस्तों वो देखेंगे तो आप जो है टाइम के अनुसार बढ़ रहा है और थोड़ा सा कभी घटा भी है बढ़ा भी है, लेकिन ओवरऑल देखेंगे तो बढ़ा है, है ना। तो जिस तरह से फास्ट फूड और जंक फूड का तेल बढ़ रहा है, तेल का डिमांड बढ़ रहा है, तो इंडिया का भी जो है तेल से तेल का डिमांड बढ़ रहा है। तो मलेशिया और इंडोनेशिया ये दो देश हैं जो इंडिया को पाम ऑयल देता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा पूरे विश्व में इंडिया जो है इम्पोर्ट करता है अपना वेजिटेबल ऑयल को, ठीक है, समझ गए। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसको कम करने के लिए सरकार जो है कि हम लोग विदेशी मुद्रा पे, विदेशी तेल पे उतना डिपेंड ना रहें, क्योंकि हम लोग विदेश से अगर तेल खरीदते हैं तो हमारा जो फॉरेक्स रिजर्व है, जो विदेशी मुद्रा भंडार है, वो कम होगा। तो इसके प्रमोट करने के लिए देश में ही तेल का उत्पादन हो, इसके लिए सरकार ने एक स्कीम लेकर आया था जिसका नाम है national mission on edible oil and oil palm, जिसके तहत हम लोग जो एडिबल ऑयल है उसका प्रोडक्शन भारत में बढ़ाएंगे और खाद्य तेल उत्पादन में भारत को निर्भर बनाने का बात किया जा रहा है। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिसमें केंद्र सरकार भी पैसा दे रही है। अच्छा, आपको कन्फ्यूजन होता होगा कि यार कौन सा सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, कौन सा सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है। देखिए, कोई स्कीम जिसमें पैसा बहुत कम खर्चा हो, ठीक है, और जो किसी छोटे एरिया में हो, उसको सेंट्रल सेक्टर बोलते हैं। सेंट्रल सेक्टर में वो होना चाहिए जिसमें पूरा पैसा सरकार देगा, भारत सरकार। कोई स्कीम ऐसा है जिसमें खूब सारा पैसा खर्च होगा और पूरे भारत में हो रहा है, तो वो होना चाहिए सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, ठीक है। अब देखिए एडिबल ऑयल, तो एडिबल ऑयल भैया पूरे पूरे इंडिया में फैला रहे हैं इसका प्रोडक्शन, तो भारत सरकार को खूब खर्चा करना पड़ेगा। तो सर भारत सरकार बोलेगी साला हम ठीक, मतलब साला नहीं बोलेगी, भारत सरकार बोलेगी यार हमको इतना खर्चा हो रहा है तो क्यों ना इस स्कीम को जो है सेंट्रल सेक्टर नहीं सेंट्रली स्पॉन्सर्ड बनाएंगे, जिसको राज्य सरकार को भी कुछ पैसा देना पड़ेगा, ठीक है ना।
तो ये चीज़ है याद करने का, याद करो जिस चीज़ पर बहुत कम खर्चा होता है उसको केंद्र सरकार खुद कर लेगी सेंट्रल सेक्टर में, और कोई स्कीम है जिसमें बहुत ज़्यादा पैसा खर्च हो रहा है तो उसको सरकार केंद्र प्रायोजित योजना बनाकर जो है इम्प्लीमेंट करती है ताकि राज्य सरकार भी कुछ जो है उसका कॉस्ट को वहन करे। ठीक है, समझ में आया। तो देखिए इसका जो है इसको उतना आपको जानने का नहीं है, बस थोड़ा मोड़ा जान लीजिए। ये जो स्कीम है दोस्तों इसका दो कंपोनेंट नंबर वन पहला है डीबीटी, ठीक है, क्या है चीज़ है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों पहला जो कंपोनेंट है इस स्कीम का उसको बोलते हैं डीबी, डीबीटी के देते हैं। उसमें उसमें क्या करते हैं, सिंपल था, मैंने आपको बताया था प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट स्कीम है ना, जो आपने पढ़े थे प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान पीएम आशा। तो उसी के तरह ये भी है कि अगर किसान जो है अपना एडिबल ऑयल जो भी वो उत्पादन किया, ठीक है, वो भी जो भी अपना जिससे तेल निकलता है वो अपना फल जिससे तेल निकल रहा है उसको ऑयल मिलर को दे रहा है, तो ऑयल मिलर मान लीजिए उसको सौ रुपया दिया और सरकार बोला कि भैया हम आपको एक सौ दस रुपये देंगे, तो सौ रुपया दिया ऑयल मिल, तो कितना इसको एक्स्ट्रा देना लेना पड़ चाहिए, दस रुपया और, तो दस रुपया सरकार जो दे देगा उसको सरकार बोलेगा वायबिलिटी प्राइस, और इस जिस तरह से वो पैसा दिया जा रहा है उसको वायबिलिटी गैप बोलते हैं। और ये डायरेक्टली जो है किसान के अकाउंट में देगा, उसको बोलते हैं डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। बस आपको इतना समझना है वायबिलिटी प्राइस क्या होता है कि कुछ पैसा उसको सरकार कुछ डिक्लेयर कर देगा, कुछ फिक्स प्राइस, ठीक है, और किसान अगर ऑयल मिल में जितने रेट पे बिक रहा है और जितना आपको मिलना चाहिए उसका जो भी डिफरेंस होगा सरकार उसको ट्रांसफ़र कर देगी उसके अकाउंट में, ठीक है। और दूसरा चीज़ है आपको ट्रेनिंग, तो उसके लिए किसान किसानों को ट्रेनिंग दिया जाएगा कि किस तरह से वो अपना प्रोडक्शन को सुधार सकते हैं। दोस्तों इसमें हम लोग बायो फेंसिंग पे भी कर रहे हैं। बायो फेंसिंग मतलब बायो मतलब क्या होता है, जैव, और फेंसिंग मतलब क्या होता है, बाड़ा लगाना, ठीक है। तो जहाँ पे हम लोग प्लांट व्लांट का यूज करके खेत के चारों ओर बाड़ा लगा देंगे, मतलब तार वार नहीं लगाएंगे, प्लांट ही लगा देंगे ताकि जानवर ना घुसे चारों तरफ से, तो उसको हम लोग बोलते हैं बायो फेंसिंग, ठीक है। चलिए सिंपल। तो इंडिया जो है इंपोर्ट करता है अपने जितना भी उसका पाम ऑयल है उसका 98% इंपोर्ट करता है, और सबसे ज़्यादा जो पूरे विश्व में इंपोर्ट करने वाला देश है एडिबल ऑयल का, मतलब वेजिटेबल ऑयल का, वो कौन है दोस्तों, इंडिया, ठीक है। चलिए अब फूड इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास इसेंशियल कमोडिटी एक्ट है दोस्तों, ठीक है। क्या है ये, सिंपल सा फंडा है। इसेंशियल कमोडिटी एक्ट का मतलब सरकार जो है किसी भी चीज़ को इसेंशियल कमोडिटी डिक्लेयर कर सकता है। कि इसेंशियल कमोडिटी मतलब ऐसा कमोडिटी जो जीवन यापन के लिए बहुत ज़रूरी है। इसको डिक्लेयर कौन करता है दोस्तों, इसको डिक्लेयर करता है सरकार, ठीक है, सरकार इसको डिक्लेयर करता है। और जब चीज़ सरकार बोल देगा कि ये जो है इसेंशियल कमोडिटी है, आवश्यक वस्तु है, तो इसका कोई कालाबाजारी नहीं होगा, कोई इसका जमाखोरी नहीं होगा, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा कि सामान का सप्लाई जो है मेंटेन रहेगा, क्योंकि आप जमाखोरी जब नहीं कर पाएंगे, कालाबाजारी नहीं कर पाएंगे, तो आपूर्ति जो है वो प्रभावित उतना नहीं होगा। तो इसेंशियल कमोडिटी एक्ट भी एक तरह का महंगाई रोकने का जरिया है। बात समझ में आया, बहुत सिंपल है। चलिए ठीक है। तो इसमें क्या क्या आता है, फूड ग्रेन आता है, edible oil, sugar, jute, fertilizer, seed, cattle fodder, cattle के लिए खाना, मेडिसिन, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, ये सब आता है, ठीक है। तो इससे हम लोग प्रोडक्शन कितना प्रोड्यूस होगा वो भी कंट्रोल कर सकते हैं, कितना सप्लाई है वो भी कर सकते हैं, कितना डिस्ट्रीब्यूशन है, सब चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। इसेंशियल कमोडिटी एक्ट उन्नीस के अंडर, जिसमें सरकार को पावर दिया गया है, ठीक है, सिंपल। चलिए अब क्वेश्चन पूछा कि क्यों भारत को हाई इन्फ्लेशन हुआ है पास्ट में, तो सिंपल सा आप याद रखो डिमांड एंड सप्लाई का खेला है, ठीक है। तो पहला है due to gradual switch over to cultivation of commercial crop the area under the cultivation of food crop has steadily decrease in the last five year by about thirty percent. पूरा तीस परसेंट जो है हमारा एरिया कल्टीवेशन फूड ग्रेन के कल्टीवेशन में गिरा है। क्यों? क्योंकि हम लोग कमर्शियल क्रॉप लगाते हैं। दूसरा देखते हैं as a consequence of increasing income, income बढ़ेगा दोस्तों तो लोग डिमांड ज़्यादा करेंगे, पैसा बढ़ रहा है, तो ये एक कारण हो सकता है महंगाई बढ़ने का। दूसरा the food supply chain है स्ट्रक्चरल कॉन्स्टेंट, सही बात है, अगर जिस जिस रास्ते से फूड जा रहा है, सप्लाई चेन हो रहा है, अगर वही हो जाए ख़राब, मतलब ट्रांसपोर्टेशन में बहुत ज़्यादा कॉस्ट लगे या फूड ख़राब हो जाए, मेरे पास गाड़ी स्टोर करने के लिए ना हो, फ्रिज ना हो गाड़ी में, इससे फूड हमारा ख़राब हो जाएगा, तो सप्लाई कम हो जाएगा, सप्लाई कम हो जाएगा तो इससे भी हमको दिक्कत है। मतलब टू एंड थ्री तो होगा, क्या वन होगा, देखते हैं। Due to gradual switch over to cultivation crop, हम लोग कमर्शियल क्रॉप लगा रहे हैं, area under the cultivation of food crop has steadily decrease in the last five year by about thirty percent दोस्तों। तो देखिए इसको, तो देखिए दोस्तों इंडिया में फूड ग्रेन्स का कल्टीवेशन घटा नहीं है बल्कि बहुत बढ़ा है, है ना। कमर्शियल क्रॉप के कारण क्या, कमर्शियल क्रॉप मतलब क्या, चाय कॉफ़ी, तो क्या चाय कॉफ़ी के कारण चावल दाल ये सब का प्रोडक्शन कम हो गया क्या? नहीं, गलत बात है ना। इसका आंसर होगा दोस्तों टू एंड थ्री, ठीक है। अगला देखते हैं, which were affecting rise of price in India in the recent past. बोल रहा है चावल का जो दाम बहुत ज़्यादा अपर अप डाउन हो रहा था, तो क्यों हो रहा था? बोल रहा है एमएसपी के कारण, गवर्नमेंट ट्रेडिंग के कारण, कमर्शियल गवर्नमेंट स्टॉक पाइलिंग के कारण या कंज्यूमर सब्सिडी के कारण, ठीक है। तो किसके कारण होगा दोस्तों? एमएसपी तो होगा ही, गवर्नमेंट स्टॉक पाइल करी उसके कारण जो स्टॉक पाइल मतलब एफसीआई में जो अनाज स्टोर कर रही है, कंज्यूमर को जो सब्सिडी दे रही है वो भी हो सकता है, मतलब एक रुपये दो रुपये तीन रुपये में जो अनाज दे रही है उसके कारण भी प्राइस का उसका बहुत ज़्यादा होगा, और कंज्यूमर जो गवर्नमेंट जो ट्रेड कर रही है ये भी ठीक है। तो इसका आंसर होगा दोस्तों one two three and four, ठीक। चलिए आगे देखते हैं डिफ्लेशन। डिफ्लेशन मतलब क्या होता है दोस्तों? इन्फ्लेशन मतलब होता है सामान का दाम अधिक होना, डिफ्लेशन मतलब होता है सामान का दाम को कम होना, मतलब मंदी छाना, है ना। तो ये आपको पता है कि डिफ्लेशन क्यों हुआ, है ना, तो ये आपको उतना जानने की जरूरत नहीं है। डिफ्लेशन का मतलब महंगाई का कम होना, दाम कम गिरना। दाम कब कम गिरेगा? सिर्फ है वही है डिमांड सप्लाई। डिमांड अगर किसी चीज़ का कम होगा तो डिमांड जो है दाम गिर जाएगा, डिमांड और सप्लाई अगर ज़्यादा हो जाएगा तो दाम गिर जाएगा, ख़त्म बात, ठीक है ना। जैसे अगर उर्जित पटेल हॉकिश पॉलिसी अपनाए, मॉनेटरी पॉलिसी हॉकिश, हॉकिश मतलब इंटरेस्ट रेट बढ़ा देगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ा देगा तो लोग कम, लोग पास पैसा कम आएगा, पैसा कम आएगा तो मंदी आ जाएगा, सिंपल बात है, वही है डिमांड सप्लाई का खेला है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे दोस्तों शुगर मिल का प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है? देखिए आपको सुने होंगे, आप जानते होंगे चीनी आप कैसे किलो खरीदते थे अभी, अभी से पाँच साल पहले चालीस रुपये, और अभी भी कितना है चालीस रुपये, मतलब चीनी का रेट नहीं बढ़ा, बढ़ा क्या? नहीं बढ़ा।
देखिए शुगर चीनी कैसे बनता है? गन्ना से, गन्ना से। तो गन्ना पे सरकार एमएसपी दे देती है किसानों को, ठीक है। और शुगर मिल जो होता है जहाँ पे चीनी बनता है शुगर, इसको चीनी कितना रुपए में बेचना है मार्केट में? चालीस रुपये में, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, आपको पता है कि शुगर के लिए एमएसपी नहीं दिया जाता है, उसके जगह कुछ और होता है जिसको बोलते हैं FRP, fair and remunerative price. ये केंद्र सरकार देता है और ये बोलता है कि जिस रेट पे शुगर केन को परचेज करेगा कौन? शुगर मिल। तो शुगर मिल किसानों से जिस रेट पे शुगर केन खरीदता है उसको हम लोग बोलते हैं fair and remunerative price FRP, जिसको डिक्लेयर करता है यूनियन गवर्नमेंट। मतलब उससे कम में नहीं खरीद सकता है कौन? शुगर की कंपनियाँ, चीनी मिल, चीनी मिल, ठीक है। इसके अलावा राज्य सरकार भी अनाउंस करती है स्टेट एडवाइस्ड प्राइस जो हायर होता है एफआरपी से। इसके अलावा केन रिजर्वेशन एक एरिया होता है, मतलब एक गन्ना आरक्षित विस्तार होता है, कोई क्षेत्र होता है। देखिए शुगर मिल यहाँ पे है, मान लो कोई मिल है, तो शुगर मिल ये ऐसा नहीं है कि यहाँ से भी गन्ना खरीद लेगा, इसका कुछ सरकार डिसाइड करती है कोई भी चीनी मिल इतना दायरा से अधिक से बाहर से नहीं खरीद सकता, मतलब जो भी गन्ना किसान होगा इस एरिया में उसी से ये चीनी ये गन्ना खरीद सकता है। कौन? चीनी मिल। इससे बाहर ये नहीं खरीद सकता है, भले उसको सस्ता क्यों ना मिले गन्ना, फिर भी नहीं खरीद पाएगा। क्यों? ऐसा कानून में सरकार ने बना दिया। तो इससे क्या होता है, अब मार्केट में चीनी तो चालीस रुपये में बिक रहा है, ऊपर से मतलब इसको चीनी जो बना रहा है चीनी मिल उसको कितने में बेचना पड़ेगा चीनी? चालीस रुपये में। लेकिन एक तरफ सरकार डिसाइड कर दी है कि गन्ना गन्ना जो है एफआरपी पे ख़रीदा जाएगा, और सरकार राज्य सरकार भी ये वाला प्राइस को डिसाइड कर देती है जो एफआरपी से अधिक होता है। तब क्या होता है, चालीस रुपये से ऊपर मतलब पचास साठ रुपये क्विंटल या जो भी केजी पे जो गन्ना बेचा जाता है किसको, इसको, तो इसको लॉस होगा गन्ना किसान, इसको शुगर मिल को, ठीक है ना। तो इसी को यही इशू चल रहा है कि जो है शुगर मिल का दिक्कत यही है कि वो तो चीनी को चालीस रुपये से अधिक बेच ही नहीं पाएगा, और जो उसको गन्ना मिल रहा है उसका कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा है, ऊपर से ये कुछ रेडी एरिया होता है उसके अंदर से उसको ख़रीदना है दोस्तों। इसी कारण क्या हो गया, हमारे इंडिया में जो होता दोस्तों, जो गन्ना था वो उसका प्रोडक्शन बहुत हुआ। जब भी गन्ना का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होगा तो सप्लाई बढ़ेगा, सप्लाई बढ़ेगा तो उसका जो प्राइस होगा चीनी का वो एकदम क्या हो गया, कम हो गया। लेकिन भारत सरकार तो ये बोल दी भैया कि गन्ना किसान की मतलब चीनी मिल को एफआरपी से तुम नहीं खरीदोगे, मतलब किसान तो बम बम, किसान खूब खुश, किसान को पैसा मिल रहा है अच्छा मोटा, लेकिन भैया चीनी मिल को तो नुकसान हो रहा है, चालीस रुपये से नीचे वो भैया बेच ही नहीं पा रहा है, है ना। तो जो शुगर मिल था वो एकदम नाखुश थे दोस्तों, ठीक है। तो सरकार ये बोला है कि देखो तो सरकार जो है कुछ स्टेप उठाए, ये बोला कि हम सस्ते लोन देंगे मिल ओनर को, साथ ही साथ अगर कोई भी चीनी बाहर से इंपोर्ट किया जाएगा तो उसमें हंड्रेड परसेंट कस्टम ड्यूटी देंगे, कोई टैक्स वैक्स नहीं लगेगा, और तुमको जितना एक्सपोर्ट करना है चीनी मिल को चीनी बाहर, उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। इसी को हम लोग शुगर सब्सिडी और डब्ल्यू टी ओ के अंडर भी इसको हम लोग पढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। तो अर्ज-, तो ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील और ग्वाटेमाला ने कंप्लेन किया डब्ल्यू टी ओ में, ये बोला कि भारत सरकार जो सब्सिडी, जो लोन वोन का प्रावधान कर रहा है शुगर इंडस्ट्री में, उसे सप्लाई वप्लाई बहुत ज़्यादा हो जाएगा और हम लोग का ग्लोबल का जो प्राइस है, विश्व का जो प्राइस है, मूल्य है चीनी का, वो एकदम घट जाएगा। तो डब्ल्यू टी ओ का एक एग्रीमेंट है, मैंने डब्ल्यू टी ओ के बारे में आपको पढ़ाया है, उसमें एक एग्रीमेंट, एग्रीमेंट ऑन एग्रीकल्चर, उसके अंदर पीस क्लाउज है। आपको पता है कि जो भारत सरकार को अलाउ करता है कि फूड सब्सिडी देने का, है ना। लेकिन वो जो फूड सब्सिडी था वो किस पे था दोस्तों, किसके लिए था? वो फूड सिक्योरिटी के लिए था, खाद्य सुरक्षा। लेकिन क्या चीनी जो है वो खाद्य सुरक्षा के लिए ज़रूर है? नहीं, चीनी जो है वो खाद्य सुरक्षा के दायरे के बाहर है दोस्तों। तो डब्ल्यू टी ओ ने भारत सरकार को बोला कि आप जो है चीनी में जो सब्सिडी दे रहे हैं उसको क्या कीजिए, कम कीजिए। और इंडियन कॉमर्स मिनिस्ट्री जो बोला कि नहीं, हम इसको नहीं मानते, ठीक है, हम इसको अपील करेंगे। और किस तरह से अपील होता है हम लोगों ने उसको देख लिया था, है ना। चलिए ऊपर देखे थे हम लोग डब्ल्यू टी ओ के बारे में कल। अब देखिए दोस्तों, और भी तो आपने समझ लिया ना कि शुगर इंडस्ट्री में क्या क्या दिक्कत है, एकदम सिंपल सा चीज़ है। अब देखिए और भी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को बूस्ट करने के लिए एक फंड बनाया गया है नाबार्ड के, मतलब एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड बनाया गया है, ठीक है। तो ये फंड जो बनाया गया है वो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर में बनाया गया है। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जिसके तहत इंफ्रास्ट्रक्चर को हम लोग जो है प्रमोट करेंगे, ठीक। तो इसका बेनिफिशियरी कौन होगा? किसान होगा, सेल्फ हेल्प ग्रुप होगा, F P O. F P O मतलब फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, F P O बोलते हैं। तो फार्मर्स के ग्रुप जो प्रोडक्शन कर रहे हैं, कुछ उत्पाद कर रहे हैं, उसी को ऑर्गेनाइजेशन को एफ पी ओ बोलते हैं, <clears throat> ठीक है। तो इसमें बैंक और एन बी एफ सी जो होता है वो एक लाख करोड़ तक का लोन जो है देगा किसको, इनको, और बदले में जो नाबार्ड है वो उसको सपोर्ट करेगा। सिंपल सा बात है, उतना आपको डिटेल नहीं जानना है, ठीक है। तो medium to long term loan दिया जाएगा इस फंड से, और लोन इंटरेस्ट कितना होगा वो बैंक डिसाइड करेगी अपने हिसाब से। और अगर किस कोई भी किसान लगातार अगर लोन चुकता कर रहा है तो सरकार उसको लोन में छूट भी देगी, जिसको बोलेंगे लोन इंटरेस्ट सबवेंशन। और अगर लोन कोई नहीं चुकता कर पाए तो जो आपका एक फंड है, credit guaranteed fund trust for micro and small enterprises, ठीक है, वो दो करोड़ रुपए तक का लोन को गारंटी लेगी, ठीक है। चलिए फिर एक चीज़ है फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी, ठीक है। तो फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी क्या है दोस्तों, ये एक तरह का प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, ठीक है। प्राइवेट लिमिटेड होगा मतलब उसको अच्छी तरह से मैनेज किया जाएगा, और एक कोऑपरेटिव सोसाइटी, ठीक है। तो दोनों के बीच बीच का होता है, ना तो पूरी तरह से प्राइवेट नहीं रहेगा, ना पूरी तरह से कोऑपरेटिव रहेगा। पूरी तरह से प्राइवेट का मतलब सिर्फ फ़ायदा नहीं देखेगा। और पूरी तरह से कोऑपरेटिव का मतलब ऐसा नहीं कि फ़ायदा देखेगा ही, दोनों के बीच बीच का होगा, तो दोनों का गुण इसका होगा। किसका? फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी का। बनाने के लिए इसको कम से कम दस किसान इसमें होने चाहिए, ठीक है। और जो एफ पी सी है फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी, वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी नहीं बन सकती है। पब्लिक लिमिटेड कंपनी उसको बोलते हैं जो डायरेक्ट पब्लिक से शेयर नहीं खरीदे, ठीक है। जो कंपनी डायरेक्ट पब्लिक से शेयर खरीदती है, शेयर मतलब शेयर इशू करेगी और पब्लिक उसको खरीदेगा, तो उसको हम लोग पब्लिक लिमिटेड कंपनी बोलते हैं। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में कुछ रेस्ट्रिक्शंस होते हैं, ठीक है। तो समझ गए, फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी मोटा मोटी आएगा, उतना डिटेल में आपको नहीं आएगा, ठीक है। तो ये कंपनी एक्ट के अंडर में जो है रजिस्टर है, कंपनी है तो कंपनी एक्ट के अंडर में रजिस्टर है। दे देगा इस तरह से कि फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी होता है, गलत। एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होता है, गलत। दोनों के बीच बीच का होता है, पब्लिक प्राइवेट के बीच का और कोऑपरेटिव सोसाइटी के बीच का, ठीक है। <clears throat> और भी कुछ स्कीम है दोस्तों, तो उसका नाम है आर के वी वाई, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, ठीक है, जो स्टार्ट हुआ था कांग्रेस के समय में दो हज़ार सात में, मोदी उसको चेंज करके नाम रफ्तार कर दिया, ठीक है। नाम है remunerative approach for agriculture allied sector regeneration, मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर में और जो एलाइड सेक्टर है, एनिमल हस्बेंड्री है, फिशरी है, उसके लिए हम लोग कुछ कुछ करेंगे। ये भी एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिसमें सेंटर पूरा सौ परसेंट नहीं देता है, एग्रीकल्चर मिनिस्टर के अंडर में आता है ये, ठीक है। तो ये फंड देगा किसके लिए? इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, जो भी कृषि से रिलेटेड है, चाहे कोल्ड स्टोरेज बनाना है, मार्केट बनाना है, तो गोदाम बनाना है, स्किल डेवलपमेंट करना है, ये सब के लिए जो है फंड वंड देता है, सिंपल सा बात है। उसके बाद ग्रीन रिवॉल्यूशन कृषि उन्नति योजना जो है सरकार लॉन्च किया था दो हज़ार सत्रह में, है ना। तो जितने भी कांग्रेस के समय के ग्यारह स्कीम था सबको मर्ज करके ग्रीन रिवॉल्यूशन कृषि उन्नति योजना बनाया गया, और इसके अंदर में बहुत सारा स्कीम है, है ना, इसलिए इसको अम्ब्रेला स्कीम बोलते हैं। अम्ब्रेला स्कीम मतलब जिसके अंदर बहुत सारा स्कीम होता है। ये भी एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, सौ परसेंट पैसा कौन देगा? भारत सरकार नहीं देगा, दोनों मिल के करेगा। तो इसके अंदर कौन कौन सा है इंपॉर्टेंट नहीं है, बस याद रखिए मोटा मोटी। हॉर्टिकल्चर है, हॉर्टिकल्चर मतलब बागवानी, ठीक है। इसके लिए हम लोग लॉन्च किए प्रोजेक्ट चमन, ठीक है, जो हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड है। <clears throat> दूसरा नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन, ठीक है, इसमें हम लोग चावल, गेहूँ, दाल, मिलेट्स, मोटा अनाज पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। दो हज़ार अठारह को नेशनल ईयर ऑफ मिलेट घोषित किया गया था। यूएन एंड एफ ए ओ ने, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने भारत सरकार को के जो भारत सरकार का रिक्वेस्ट था कि दो हज़ार तेईस को घोषित किया जाए जाए बाजरा के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, है ना, या मोटे अनाज के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, तो सही में घोषित कर दिया गया, ठीक। <clears throat> ठीक है, मिलेट जो होता है उसका फ़ायदा पूछ सकता है तो याद रखिएगा, अच्छा अच्छा फ़ायदा है, क्लाइमेट चेंज से लड़ सकते हैं, प्रकाश से इसको लाइट से कुछ नहीं होता, पानी कम लेता है, उसके बाद सूखा ये सबको भी सहन कर सकता है, ठीक है।
उसके बाद इसी में एक मिशन था, national mission oil seed and oil palm, हम लोग देख चुके हैं। उसके बाद कृषि उन्नति योजना में ही सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को लेके योजना था, जिसमें हम लोग सस्टेनेबल एग्रीकल्चर करेंगे, बायो फर्टिलाइजर, मैन्योर ये सब यूज करेंगे, ठीक। उसके बाद एग्रीकल्चर एक्सटेंशन, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन मतलब किसानों को जो जानकारी दिया जाता है, जो ट्रेनिंग दिया जाता है, जैसे किसान टीवी के थ्रू, या कि आप कौन कौन सा जो है आपके लिए योजना है, क्या है, कैसे आपको खेती करना है, उसको एग्रीकल्चर एक्सटेंशन बोलते हैं दोस्तों। इसके अलावा इस योजना में और क्या है, e governance plan on agriculture, किसानों को ई गवर्नेंस का सुविधा देना, जैसे ई नैम, मार्केट प्राइस, ये सब के बारे में जानकारी, सीड एंड प्लांटिंग मटेरियल का जानकारी देना, मैकेनाइजेशन का, बस मोटा मोटी आप समझिए। प्लांट प्रोटेक्शन, देख अब इसमें एक टर्म रिलेटेड है कस्टम हायरिंग। क्या होता है हायर मतलब क्या होता है, उधार लेना। तो कस्टम हायरिंग मतलब क्या होता है, किसान का, किसान ग्रुप बनाते हैं और ग्रुप बना के जो मशीन होता है, अब एक किसान मशीन नहीं ले पाएगा, उसको अगर ट्रैक्टर चाहिए तो गरीब किसान कहाँ से ले पाएगा, लेकिन ग्रुप अगर बना लेगा तो आसानी से जो है पैसा थोड़ा थोड़ा इकट्ठा करके ब्याज पे या ब्याज बोल रहा हूँ, उधार पे मशीन ले सकता है, उसी को बोलते हैं कस्टम हायरिंग सेंटर, ठीक है। Sub mission on plant protection and plant quarantine, इसमें यही है भैया, प्लांट को जो है हम लोग को कीड़ा मकोड़ा ये सबसे बचाना है। उसके बाद और क्या क्या इसमें शामिल है, टोटल ग्यारह स्कीम शामिल थे, तो खाली नाम जान लिया रखिएगा। सेंसस, इकोनॉमिक्स, स्टैटिस्टिक्स भी है, एग्रीकल्चर कोऑपरेशन भी है, कोऑपरेट करेंगे हम लोग, ठीक है ना, स्टोरेज में, मार्केटिंग में, कोऑपरेटिव सोसाइटी के through, agriculture marketing, e NAM ये सब प्रमोट करेंगे, ठीक है। उसके बाद है प्रधानमंत्री, ये अब वो हो गया कृषि उन्नति योजना के अंदर में ग्यारह स्कीम कवर था दोस्तों। अगला स्कीम जो है वो प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना है, याद रखना है कि सेंट्रल सेक्टर है, ठीक है, किसान का संपदा को प्रमोट करना, किसको प्रमोट करना है, फूड प्रोसेसिंग को, ठीक है, खाद्य प्रसंस्करण है ना, मंत्रालय के अंदर में है, सेंट्रल सेक्टर है, ठीक है, याद रखिएगा, सौ परसेंट पैसा दे रहा है भारत सरकार। इसमें हम लोग मेगा फूड पार्क और ये सब कोल्ड चेन ये सब बना रहे हैं जो ज़रूरी है, ठीक है। इसके तहत एक नया सब स्कीम लाए लॉन्च किया जिसको बोलते हैं ऑपरेशन ग्रीन। अब इसमें इसमें भी फूड प्रोसेसिंग कर ही रहे, लेकिन इसमें इसका इसके अंदर एक <clears throat> स्कीम लॉन्च किया जिसका नाम है ऑपरेशन ग्रीन, जिसमें फोकस कर रहे हैं टॉप पे, टी मने टमाटो, ओ मने ओनियन, पी मने पोटैटो, तीनों पे आलू प्याज टमाटर पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। चलिए उसी तरह ऑपरेशन ग्रीन के को हम लोग और भी धीरे धीरे एक्सटेंड कर दिए हैं। आत्मनिर्भर भारत में सिर्फ इसी में कवर नहीं था ये, है ना। ऑपरेशन ग्रीन पहले किसमें था, टमाटो ओनियन पे, प्याज आलू प्याज टमाटर पे, अब इसको सभी फ्रूट्स और वेजिटेबल पे कवर कर चुके हैं दोस्तों, ठीक है, सिंपल सिंपल है। उसके बाद ये सब आपको जानने का ज़रूरत नहीं है। फूड इंटरप्राइज प्रमोशन, ठीक है, तो देखिए दोस्तों, इसमें क्या है कि फूड जो इंटरप्राइजेज है, छोटे छोटे उद्यम जो हैं, खाद्य उद्यम को हम लोग बढ़ावा दे रहे हैं, है ना। तो इसके लिए स्कीम लॉन्च किया गया था, नाम ही है prime minister formalisation of micro food processing enterprises, ठीक है। तो जो भी छोटे छोटे खाद्य प्रसंस्करण जो है भी इंटरप्राइजेज है, उद्यम है, उसको हम लोग फॉर्मलाइज कर रहे हैं, मतलब संगठितीकरण कर रहे हैं। असंगठित, आपको पता है कि जो छोटे छोटे होते हैं फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री, वो संगठित होते हैं। असंगठित का क्या मतलब होता है कि उसमें वर्कर का संख्या बहुत कम होता है, उनको अच्छे से तनख्वाह उनका नहीं मिलता है, उनका अच्छे से ट्रेनिंग नहीं होता है, तो वो क्या करते हैं कि जो खाद्य सुरक्षा जो भी वो सामान बनाते हैं उसका क्वालिटी उतना नहीं होता है। इसलिए सरकार का देखिए जो छोटे छोटे इंडस्ट्री है जो खाद्य प्रसंस्करण करते हैं उसको हम लोग फॉर्मलाइज करेंगे, उसको हम लोग ट्रेनिंग देंगे, फंड देंगे, सपोर्ट करेंगे, है ना, ताकि अच्छे से वो अपना सामान बना पाए, उसका ब्रांडिंग हो पाए, ठीक है, उसको मार्केटिंग हो पाए, ठीक। सिंपल सिंपल सा चीज़ है। जिस तरह से क्लस्टर बेस्ड अप्रोच है, क्लस्टर मतलब कोई एरिया को आइडेंटिफाई करेंगे, फिर देखेंगे भैया कि यहाँ का फेमस चीज़ क्या है। जिस तरह से आम फेमस है यूपी का, तो यूपी जिस एरिया में आम प्रोडक्शन होगा उसके इर्द गिर्द छोटे छोटे इंडस्ट्री बना के उसका ग्रुपिंग कर देंगे और फिर उनको सपोर्ट करेंगे और इनको फिर डेवलप कर देंगे, है ना। इससे क्या होगा, ये संगठितीकरण हो जाएगा, फॉर्मलाइजेशन हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ है, ठीक है। तो आप उतना ध्यान देंगे थोड़ा थोड़ा, है ना। उसके बाद इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था UPSC ने प्रीलिम्स 2020 में, क्या बोला था, which of the following can be considered as public investment in agriculture. तो <clears throat> कृषि में सार्वजनिक निवेश किसे कहते हैं, है ना, लोक या लोक निवेश। बोल रहा है fixing MSP for agriculture produce of all crops, फिर है computerisation of primary agriculture cooperative society, फिर बोल रहा है सोशल कैपिटल डेवलपमेंट, फिर बोल रहा है free electricity supply of farmers, फिर बोल रहा है waiver of commercial agriculture loans by the banking system, ठीक है, और नेक्स्ट है setting of of cold storage facility by the government. तो पब्लिक इन्वेस्टमेंट मतलब सरकारी निवेश। तो देखिए अगर किसानों का लोन माफ़ कर रहे हैं तो क्या ये सरकारी निवेश है दोस्तों? नहीं, ये तो बेवकूफ़ी है। क्या है ये? बेवकूफ़ी। तो पांचवा नहीं होगा दोस्तों, ठीक है, पांचवा नहीं होगा, तो क्या होगा, दो तीन छः, ठीक है। अगर हम एग्रीकल्चर सोसाइटी का कंप्यूटरीकरण करें, ठीक है, वो होगा। अगर सोशल कैपिटल बिल्ड करें, सोशल कैपिटल मतलब क्या होता है, समाज में सहिष्णुता बिल्ड कर रहे हैं, लोगों के बीच में विश्वास बिल्ड कर रहे हैं, तो वो भी एक पब्लिक इन्वेस्टमेंट है। विश्वास होना चाहिए कि एक किसान जो भी सामान बेच रहा है और किसको बेच रहा है, तो व्यापारी को भी विश्वास होना चाहिए। व्यापारी इस पर ये नहीं कि अविश्वास हो, इस पर इनके इन दोनों के बीच में विश्वास ही नहीं, विश्वास ही नहीं होगा तो सामान वामान बिकेगा कैसे, है ना। तो सोशल डेवलपमेंट तो फ्री इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हैं दोस्तों, ये तो अपना नुकसान है, ये इन्वेस्टमेंट थोड़ी है। कि किसान लोन माफ़ कर, ये भी नुकसान है, ये इन्वेस्टमेंट थोड़ी। इन्वेस्टमेंट मतलब कुछ चीज़ बन रहा है या नहीं बन रहा है, वो चीज़ है। तो कोल्ड स्टोरेज बना रहे हो या कंप्यूटराइजेशन कर रहे हो, ये सब सभी क्या है, प्राइवेट पब्लिक इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। चलिए उसके बाद दोस्तों एग्रीकल्चर में भी हम लोग अब एलाइड चीज़ देखेंगे। एलाइड मतलब हम लोग देखेंगे पशुपालन, मछली पालन, वो सब देखेंगे, ठीक है। तो डीपीएसपी में लिखा है कि राज्य सरकार का ये मतलब चाहिए कि वो एनिमल हस्बेंड्री को आधुनिक और साइंटिफिक तरीके से जो है डेवलप करे, ठीक। तो देखिए आपको पता है कि जैसे जैसे लोगों का इनकम बढ़ रहा है वैसे वैसे हम लोग अच्छा बढ़िया बढ़िया चीज़ खाते हैं। तो दूध और अंडा का जो है कंजम्पशन, उपभोग जो है दोस्तों बढ़ा है और अवेलेबिलिटी भी बढ़ा है, ठीक है, अवेलेबिलिटी भी बढ़ा है, ठीक। तो देखिए ये है आपका मिल्क, ये किस चीज़ का बता रहा है, पर कैपिटा अवेलेबिलिटी, मतलब एक, एक दिन में कितना ग्राम अवेलेबल है दूध, अंडा कितना नंबर है साल में, और मीट। तो देखोगे तो ये किसका लाइन है दोस्तों, ये आपका लाइन है दूध का। तो दूध का सबसे ज़्यादा जो है बड़ा है, ठीक। मीट का सबसे कम होगा क्योंकि महंगा है, है ना, और उससे सस्ता महंगा अंडा है, और सबसे सस्ता क्या है, दूध। जो सस्ते होगा उसका ज़्यादा बड़ा है ना, सिंपल सा चीज़ है, ये जानने का ज़रूरत नहीं, ठीक है। अब है लाइव स्टॉक सेंसस, पशुओं की जनगणना। जिस तरह आदमी का जनगणना होता है सेंसस में हर दस साल में एक बार, उसी तरह पशुओं का भी तो जनगणना होना चाहिए। तो इसको करता कौन है दोस्तों, कौन करेगा, पशु मंत्रालय, है ना। तो डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री करता है, ठीक। हर पाँच साल में एक बार, उन्नीस सौ उन्नीस से कर रहा है, ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस बीस से कर रहा है, ठीक। तो अभी बीसवां लाइव स्टॉक सेंसस जो है हुआ, ठीक है, तो दो हज़ार अठारह में हुआ था और दो हज़ार उन्नीस में हम लोग डेटा किए। इंडिया में पूरे विश्व का सबसे ज़्यादा जानवर है, आपको दिखता भी है रोड वोड में सबसे ज़्यादा जानवर है जो दोस्तों इंडिया में, इसे पता भी चलता है, है ना। तो <clears throat> आपको थोड़ा थोड़ा इम्पोर्टेंट क्या है आपको इस याद नहीं रखना है कितना, तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा जो कैटल, कैटल मतलब क्या होता है, गाय भैंस, ठीक। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे, वेस्ट बंगाल, <clears throat> ठीक है। मुझे लगता है ये लिस्ट आपका काम का नहीं है दोस्तों, ठीक है। बस आप ये याद कर लो कौन करता है सर्वे, कितने साल में होता है, दो हज़ार उन्नीस बीस में बीसवां सर्वे था, बस उतना मत देखिए, ठीक है। और याद कर लीजिए इंडिया में पूरे ज़्यादा है, उतना इतना कौन याद करेगा, मुर्गी कहाँ है, सुअर कहाँ ज़्यादा है, ठीक है, वो सब काम का नहीं है, हटाओ फालतू, ठीक है। अगर ओवरऑल देखेगा मुर्गी में ये नहीं पूछेगा यार, ये सब फालतू है। उसी तरह <clears throat> पशुओं में मिल्क के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए हम लोग वाइट रिवॉल्यूशन लेके आए हैं, ठीक है, दूध का प्रोडक्शन बढ़ाने का। आपको पता है इंडिया में दूध में इंडिया फर्स्ट रैंक पे है ना, पूरे विश्व का ट्वेंटी परसेंट इंडिया दूध का प्रोडक्शन करता है। तो उन्नीस सौ सत्तर से छियानवे में के बीच जो है तीन बार ऑपरेशन फ्लड हुआ। ऑपरेशन फ्लड का मतलब क्या है, दूध क्रांति। तीन बार में, तीन सब तीन फेज में हुआ, तीन मतलब जो है तीन बार हुआ, है ना।
तो वाइट रिवॉल्यूशन किसके अंदर में होगा बताइए तो? पशुधन मंत्रालय, है ना। अब तो ये तो एक डिपार्टमेंट मंत्रालय ही बन चुका है, है ना, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर में नहीं आता अभी, ठीक है। <clears throat> तो ये एक कोर स्कीम है। कोर मतलब आपको देखिए पूरा इंडिया में कितने सारे गाय भैंस हैं, है ना। अब इसमें पैसा खूब खर्चा होगा, तो देखिए ये भी क्या है, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड है। मैंने वही बताया था, जिस स्कीम में ज़्यादा पैसा खर्च होगा वो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड होगा, केंद्र प्रायोजित होगा, जहाँ पे सेंट्रल स्टेट दोनों खर्च करेगा, ठीक है। उसके बाद ये सब जानने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इस जो हमारा जो चला था दोस्तों वाइट रिवॉल्यूशन, उसका कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। पशुधन संजीवनी, ये एक तरह का जो है हेल्पलाइन है, ठीक है। फिर नकुल स्वास्थ्य पत्र, जिस तरह आपका आधार कार्ड होता है, हेल्थ कार्ड होता है, उस तरह नकुल माने जानवर, जानवर का स्वास्थ्य पत्र है, पत्र माने कार्ड, उसमें एक नंबर होगा। ई पशुधन हाट पोर्टल, हाट माने मार्केट, तो जहाँ पे पशुधन बिकेगा ऑनलाइन रूप में उसको ई पशुधन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा बिकता नहीं है, क्या होता है यहाँ पे देखिए कंफ्यूज हो जाएंगे आप। ई पशुधन पोर्टल हाट में क्या होता है, जो भी कृत्रिम गर्भाधान होता है, आर्टिफिशियल क्या होता है, इंसेमिनेशन, ठीक है, रिप्रोडक्शन वाला। ई गोपाल ऐप, गोपाल मतलब जो गाय को पालता है, ठीक है। तो गाय को किस तरह से देखभाल रखना है, क्या करना है, इसके लिए जो है ये ऐप लाया गया था। और बाद में इस ऐप को और चेंज करके इस ऐप के थ्रू आप जानवर का बिक्री और खरीद कर सकते हैं, ठीक है। राष्ट्र गोकुल मिशन, ये सब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस थोड़ा मोड़ा भी याद रख लो। राष्ट्र गोकुल मिशन में, राष्ट्र गोकुल मिशन के अंदर जो स्वजातीय गो, गो का गाय का जो ब्रीड है दोस्तों, बोवाइन एनिमल है, उसको हम लोग बचा रहे हैं, ठीक है, उसकी संख्या बढ़ा रहे हैं। जैसे गिर, साहिवाल, राथी, दियोनी, थार परकर, रेड सिंधी, ये सब क्या है दोस्तों, प्रजाति है गाय की, है ना, गाय भैंस की। फिर नेशनल कामधेनु ब्रीडिंग सेंटर है, यहाँ पे भी हम लोग ब्रीडिंग करवाते हैं। राष्ट्रीय कामधेनु आयोग बनाया गया था दोस्तों, ठीक है। तो इसका जो चेयर ये याद रखिएगा डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल के अंदर में है, ठीक है। इसका चेयर ये नहीं पूछेगा यार, कामधेनु आयोग, ठीक है। बजट में ये सब काम का चीज़ नहीं। एक चीज़ रिलेटेड है वो ध्यान दीजिएगा, जो इसमें है डिजीज का नाम देखिए, फुट एंड माउथ डिजीज ब्रूसोल, ब्रूसेलोसिस, ये कैटल में होता है, ठीक है। उसके बाद पेस्टे डेस पेटिस रूमिनेंट्स, ये सीप एंड गोट में होता है। रूमिनेंट का मतलब होता है जो गाय घास वास खाता है, ठीक है। तो सीप एंड गोट जो है घास वास खाता है, तो इसमें ये डिजीज होता है फुट एंड माउथ। अब देखे होंगे कि गाय का, गाय कैसे बनेगा यार, ऐसे गाय बनेगा ना, पुच्छी हो गया, इसका मुंडी हो गया, और ऐसे ही सींग हो गया, इसका ये हो गया, गाय बन गया, है ना। तो इसका जो पैर होता है ना दोस्तों, पैर में आपको पता है नाखून जो होता है उसी में इसका डिजीज होता है, फुट एंड माउथ डिजीज, ठीक है।
समझ में आया, ब्रुसेलोसिस भी यहीं होता है। फिर डेयरी सहकर, सहकर का मतलब कोऑपरेटिव, तो हम लोग इसमें कोऑपरेटिव के थ्रू जो है डेयरी सेक्टर को लोन दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ये सब जानने का ज़रूरत नहीं है, मेंस का पार्ट है, ठीक है, ये आप काटो, ठीक है। याद रखना काउ वेलफेयर सेस, काउ के वेलफेयर के लिए, कल्याण के लिए एक सेस लिया लगा जा रहा है। सेस क्या होता है दोस्तों, मैं बता दिया हूँ। सेस वो टैक्स का जैसा होता है जो किसी विशेष पर्पज़ के लिए लिया जाता है, और जो भी टैक्स का पैसा कलेक्ट होता है वो राज्य सरकार जो भी लगाएगा, अगर राज्य सरकार लगाएगा तो राज्य सरकार अपने पास रखेगा, केंद्र सरकार लगाएगा तो केंद्र अपने पास रखेगा, राज्य सरकार के साथ शेयर नहीं करेगा, ठीक है। तो पंजाब पहला स्टेट था जो गाय के वेलफेयर के लिए सेस लगाया। इसके अलावा और भी बहुत सारे राज्य हैं, ठीक है। जो छोटे छोटे जुगाली करने वाले जानवर होते हैं दोस्तों, है ना, उसको रूमिनेंट्स बोलते हैं। पहले हमने घास खाने वाला बोल दिया, घास नहीं होता है, रूमिनेंट्स माने छोटे छोटे जुगाली के, उसके लिए भी हम लोग लेके आए हैं, है ना। तो ये सब उतना नहीं ज़रूरी है दोस्तों, ये सब ये सब काम का नहीं है यार, सब चीज़ थोड़ी भर दी है तो सब चीज़ थोड़ी काम का है। डेयरी कोऑपरेटिव, ठीक है, ये सब जो है आप छोड़ सकते हो, ठीक है, कोई काम का नहीं। और कुछ काम का भी होगा तो हम लोग जब टेस्ट सीरीज करेंगे तो उससे हो जाएगा, सब चीज़ नहीं पढ़ना होता है। ब्लू रिवॉल्यूशन, ठीक है, ये भी एग्रीकल्चर के मिनिस्ट्री के अंडर में है ना, डिपार्टमेंट ऑफ फिशरी, याद रखोगे। हमने मछली के लिए अलग से मिनिस्ट्री बना दिया है ना, ठीक है। तो ये मत्स्य मछली के मंत्रालय के बीच में, मिनिस्ट्री ऑफ फिशरी के बीच में, ठीक है। तो इसमें इंडिया आपको पता है कि मछली में कितने स्थान पे है दोस्तों, दूसरा प्रोडक्शन में, ठीक है ना, तो आपको ध्यान देना है। उसके बाद ये सब काम का नहीं है। तो ब्लू मिशन रिवोल्यूशन में क्या कर रहे होंगे, मछली पे हम लोग फोकस कर रहे होंगे, उसका प्रोडक्शन को बढ़ाना, उसको अच्छे से डेवलप करना, यही सब चीज़ें बोल बचन और क्या है, ठीक है। तो डिपार्टमेंट ऑफ फिशरी जो है लॉन्च किया है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, ठीक है। सागर मित्र तो आप समझ समझ जाते हो कि मित्र माने क्या होता है, दोस्त, सागर माने समुद्र का दोस्त, समुद्र का दोस्त कौन होता है, मछुआरा, तो मछुआरों को बूस्ट करना है इसमें, ठीक है। सिंपल सा चीज़ है, कोई काम का उतना नहीं, ठीक है। कॉन्सेप्ट होता है केज कल्चर, केज कल्चर समझते हो दोस्तों क्या होता है, बड़ा केज मतलब क्या होता है, जाली। तो समुद्र में क्या होता है दोस्तों, एक मिनट, ये मेरा समुद्र है, ठीक है। तो ऊपर से एक बड़ा सा जाली रख देते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा, ये और इसमें छेद वो इसमें क्या होगा, मछली फंस जाएगा और फिर ये पूरा केज को निकाल लेंगे और मछली निकाल लेंगे, उसको केज कल्चर बोलते हैं, ठीक है। तो काम का नहीं है। उसके बाद मेरी कल्चर समझते हो, मेरी माने क्या होता है, समुद्र। तो समुद्र में मछुआ मछ, जो भी है डेवलप करना, ठीक है, उसको लोग बोलते हैं मैरी कल्चर। सिंपल है, मछली वछली को डेवलप करना ये सब है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मतलब cultivation of marine organism in their natural environment in sea, समुद्र में बारह नॉटिकल माइल तक, जैसे मेरा ये को, कोस्ट है, ठीक है, कोस्ट से बारह नॉटिकल माइल तक अगर हम यहाँ पे मच्छ जो है समुद्री जीव जंतुओं को प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं तो उसको हम लोग बोलेंगे क्या, मैरीकल्चर। ठीक, सिंपल सा चीज़ है। चलिए याद रखिएगा, जिस तरह से एग्रीकल्चर हमारा कौन से लिस्ट में आता है, स्टेट लिस्ट में आता है, राज्य सूची में, उसी तरह मैरीकल्चर किस में आएगा दोस्तों, स्टेट लिस्ट में आएगा। सिंपल सा फंडा है। चलिए उसके बाद है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। तो सिंपल सा बात है, मछली के प्रोडक्शन को हम लोग को बढ़ाना है दोस्तों, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ फिशरी के अंदर में है, पहले एग्रीकल्चर के अंदर में था, लेकिन जब से एग्रीकल्चर फिशरी मिनिस्ट्री बनी है तो उसके अंडर में, ठीक है। अम्ब्रेला स्कीम है, मतलब इसके अंदर में बहुत सारा स्कीम होगा। अम्ब्रेला मतलब क्या होता है, उसके अंदर में बहुत सारा स्कीम होता है। अम्ब्रेला होता है ना इस तरह से, तो ऐसे अम्ब्रेला कितना बड़ा होता है, तो उसके अंदर बहुत सारा स्पोक लगा होता है ऐसे ऐसे। तो एक अम्ब्रेला के अंदर जिस तरह स्पोक होता है, उसी तरह एक अम्ब्रेला स्कीम के अंदर में बहुत सारा स्कीम होता है दोस्तों, ठीक है। <clears throat> तो दो स्कीम है, कुछ सेंट्रल सेक्टर है, कुछ सेंट्रल स्पॉन्सर्ड है। इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों अपनों को जानना, ठीक है। इतना स्कीम से रिलेटेड पहले बहुत क्वेश्चन पूछता था, अब नहीं पूछता है, अब उसका पैटर्न चेंज हो रहा है, ठीक है। सब चीज़ जानना आपको ज़रूरी नहीं होता है कि अब सब चीज़ भर दो पढ़ के। फिर है SFARI certification for aquaculture export. तो आपका नाम ही है कि सिर्फ इतना समझो कि सफारी, सफारी सर्टिफिकेशन किसके लिए दिया जाता है, तो जो भी समुद्र से प्रोडक्शन होता है, मछली वछली या जो भी होता है, उसके लिए क्वालिटी उसका सही है कि नहीं, उसके लिए दिया जाता है। जिस तरह से कोई चीज़ सर्टिफाई करते हैं ना, हाँ भैया ये चीज़ सही है, चलो इसको हम लोग खा सकते हैं, है ना। एफ एस एस आई करता है, food and food safety and standard authority of India. उसी तरह सफारी सर्टिफिकेशन दिया जाता है। तो कौन देता है दोस्तों, एमपीडा देता है। एमपीडा नाम क्या है, marine products export development authority, ठीक है, स्टेचुटरी बॉडी है। किसके अंदर में, देखिए जहाँ जिस संस्था के अंत में या शुरू में कहीं भी एक्सपोर्ट वर्ड लिखा हुआ है, मतलब निर्यात, ठीक है, जहाँ भी लिखा हुआ है, इसका मतलब वो कॉमर्स मिनिस्ट्री, वाणिज्य मंत्रालय के बीच में आएगा। ये आप दिमाग में बात को घुसा लीजिए। क्या बोल रहा हूँ, जो भी संस्था बॉडी के नाम में, कोई भी संस्था के नाम में एक्सपोर्ट वर्ड लिखा हुआ है तो वो कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंडर में आएगा। ये बात आप दिमाग में घुसा लीजिए, वाणिज्य मंत्रालय के बीच में, ठीक। और जो हाँ, जिस बॉडी के नाम में अंत में अथॉरिटी है तो 90% चांस है कि वो बॉडी जो होगा स्टैट्यूटरी बॉडी होगा, वैधानिक बॉडी होगा। ये भी बात को दिमाग में घुसा लीजिए, ठीक है। चलिए तो याद रखिएगा सफारी सर्टिफिकेट क्या है, सफारी सर्टिफिकेट, सफारी को संस्कृत में मतलब होता है अच्छा क्वालिटी मछली का, ठीक, तो याद है, ठीक है। स्वीट रिवॉल्यूशन, स्वीट माने मीठा, मीठा क्या होता है दोस्तों, शहद, ठीक है। तो इसको लॉन्च को कौन किया था, Khadi and village industry commission, जो एमएसएमई के अंडर में आती है, और ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये इंपॉर्टेंट है। तो Khadi and village industry commission MSME के अंदर में आता है। कैसे याद करेंगे यार, ये छोटा छोटा इंडस्ट्री होता है खादी वाला, तो micro small and medium enterprises के अंदर में आता है। इसको स्वीट रिवॉल्यूशन, शहद रिवॉल्यूशन बोलते हैं दोस्तों। कौन लॉन्च किया, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया था national bee keeping and honey mission, और एमएसएमई मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया हनी मिशन, ठीक है, सिंपल सा फंडा। चलिए पिंक रिवॉल्यूशन, पिंक माने क्या होता है दोस्तों? पिंक माने क्या होता है? गुलाबी। तो गुलाबी क्या होता है? मांस और मुर्गी पालन के लिए है, ठीक है। Meat and poultry industry, food processing under में है। येलो, येलो क्या होता है? तेल। तो ये किसके लिए? तिलहन के लिए, ठीक है। एग्रीकल्चर में हम कुछ रिसर्च एजुकेशन भी कर रहे हैं, तो आई सी ए आर जो है संस्था है दोस्तों एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर में, ठीक है। जो किसान विज्ञान केंद्र है वही जो है रन करती है, ठीक। इसके अलावा फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, अंतर्राष्ट्रीय संस्था है पूरे विश्व में। तो आपको पता है वर्ल्ड वार जब ख़त्म हो गया, उनचालीस से पैंतालीस तक था वर्ल्ड वार, 1939 से लेके उन्नीस सौ पैंतालीस तक था। तो जब वर्ल्ड वार ख़त्म हुआ तो बहुत सारे लोग जो है भूख भूख के कारण मर मर रहे थे, वो मतलब तड़प रहे थे, है ना। पूरा युद्ध में सब चीज़ तबाह हो गया। तो उसके लिए एक संस्था बनाया गया F A O, United Nation के अंडर में, जो यूनाइटेड नेशन का स्पेशलाइज्ड एजेंसी है दोस्तों, जिसका हेड क्वार्टर है रोम और रोम इटली में, ठीक है। तो ये फूड प्राइस इंडेक्स जो है लाता है पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, जो महंगाई को नापता है दोस्तों, ठीक है। तो ये ये जो इंडेक्स है वो पांच चीज़ पे बेस्ड है। किस किस चीज़ पे? सीरियल्स मतलब अनाज, ऑयल सीड मतलब तिलहन, डेयरी प्रोडक्ट मतलब डेयरी प्रोडक्ट, ठीक है, मीट और शुगर, याद रखिएगा मीट भी है और चीनी भी है, ठीक है। तो ये ध्यान देना आपको। उसके बाद आ, ये काम का नहीं है। उसके बाद जो है याद रखिएगा कि फूड एफ ए ओ जो है मिल्क दिवस मनाता है दोस्तों एक जून को। तो 2021 का जो थीम था वो था sustainability in the dairy sector, मतलब अंतर्राष्ट्रीय दूध दिवस। मतलब सस्टेनेबिलिटी मतलब क्या होता है? जो सस्टेनेबल होता है, जो ख़त्म नहीं होता, सस्टेनेबल बोलते हैं उसको, ठीक है। उसके बाद इंटरनेशनल ईयर बनाया गया था यूएन के द्वारा, तो 2023 तो इंडिया प्रपोज किया था कि मिलेट्स के रूप में मनाएंगे, है ना। 2024 को कैमलिट्स के कैमल के लिए मनाएंगे, ठीक है, वो याद रखना। और एक पहले वाले याद कर लो, बाईस बाईस में मनाए थे मछली के लिए, फिर आपका मोटा अनाज के लिए, और फिर आपका आ, किसके लिए? कैमल के लिए, ठीक है। फिर यूएन का डिकेड भी होता है अलग अलग, जैसे डिकेड माने दस साल का, तो जैसे हम लोग अठारह से अट्ठाईस को मना रहे हैं डी वाटर के लिए, उन्नीस से उनतीस के लिए मंडेला के लिए और फैमिली फार्मिंग के लिए, इक्कीस से तीस के लिए इकोसिस्टम, इक्कीस से तीस के लिए ओशियन। तो थोड़ा थोड़ा आपको मोटा मोटी पता होना चाहिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्त, ठीक है। फिर और भी देख रहे हैं SAARC food bank. Food bank मतलब जिस तरह बैंक में पैसा स्टोर करते हैं, तो फूड बैंक में क्या स्टोर करते होंगे? खाना, ठीक है। तो फूड बैंक में खाना माने अनाज, है ना। तो फूड बैंक मदद करेगा जो भी इसके मेंबर नेशन। अब सार्क के मेंबर नेशन कौन है? इंडिया है, टोटल आठ देश है ना सार्क में। इंडिया है, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, मालदीव है और श्रीलंका है। कितने देश हो गए? आठ हो गए। तो टोटल आठ देश सार्क के मेंबर हैं। तो उन देशों में खाने की किल्लत ना हो इमरजेंसी के समय में, इसीलिए हर कंट्री कुछ ना कुछ इस फूड बैंक में जमा करता है ताकि हम लोग जो इसको यूज कर पाएँ इमरजेंसी में, ठीक है।
उसके बाद है इसका हेड क्वार्टर कहीं नहीं है, क्योंकि बैंक का कोई हेड क्वार्टर होता है क्या? नहीं होता है। तो इस बैंक का कोई हेड क्वार्टर नहीं है दोस्तों, मतलब याद रखिएगा सार्क फूड बैंक का कोई हेड क्वार्टर नहीं है, बस इतना आप समझ लो। उसके बाद और भी कुछ संस्था है, जैसे नाम है इंटरनेशनल ग्रेन काउंसिल, ये लंदन में है, ठीक है। तो हेड क्वार्टर कहाँ है? लंदन में। तो ये जो गेहूँ और जो मोटे अनाज है उसमें सहयोग को बढ़ावा देता है। इसके दो टाइप के मेंबर होते हैं, एक होता है इंपोर्टिंग जो इंपोर्ट करता है, दूसरा होता है एक्सपोर्टिंग। तो इंडिया जो है दोस्तों वो एक्सपोर्टिंग में है, क्योंकि इंडिया में एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन अधिक होता है तो हम लोग एक्सपोर्टिंग वाले में हैं, ठीक है। कुछ एग्रीकल्चर से रिलेटेड कुछ प्राइज है, एक है वर्ल्ड फूड प्राइज जिसको हम लोग एग्रीकल्चर का नोबेल प्राइज भी बोलते हैं, ठीक है। इसको कौन देता है? वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन, जो एक तरह का दोस्तों क्या है, एनजीओ है, ठीक है। तो पच्चीस ढाई हज़ार ढाई लाख डॉलर देता है, ठीक है ना। 2020 में इंडिया अमेरिका के जो साइंटिस्ट है रतन लाल को दिया गया, क्योंकि उसने सॉइल मृदा के स्वास्थ्य पे ध्यान मतलब कुछ रिसर्च किया। इक्कीस में इसको दिया गया डॉक्टर शकुंतला हर हरकिसंग हरक सिंह थिलस्टेड, है ना। इसी किसके लिए? एक्वाकल्चर के लिए। एक्वा माने पानी, कल्चर मतलब बढ़ावा देना, है ना, और फूड सिस्टम, तो उसके लिए मिला, ठीक। फिर नोबल पीस प्राइज किसको मिला? तो नॉर्मन ई बर्लो को मिला था एग्रीकल्चर के लिए। यही इन्हीं को बोला जाता है क्या, फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन, जो भारत में भी ग्रीन रिवॉल्यूशन मदद किए थे, ठीक। 2020 में यूनाइटेड नेशन फूड प्रोग्राम को मिला, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? रोम। और इसमें तो इस तरह से क्वेश्चन दोस्तों हमारे एग्रीकल्चर का जो पोर्शन है वो ख़त्म हो गया। आने वाले लेक्चर में हम लोग जो है इंडस्ट्री को करेंगे, ठीक है। हम लोग किसको करेंगे? मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को करेंगे, जिसमें startup, IPR, intellectual property right, ठीक है, बौद्धिक संपदा अधिकार, make in India, ease of doing business, MSME, textile, ये सबको देखेंगे, ठीक है। ये दे, आप देख रहे हो दोस्तों ये वाला जो पोर्शन है ना, जो शुरू के जो तीन पिलर है ना आपका, सबसे पहले क्या था बैंकिंग, फिर फिस्कल पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी और आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट, भुगतान का संतुलन। ये इस टॉपिक से आपका इकोनॉमिक्स में 80% क्वेश्चन आएगा, ठीक है। बाकी के जो 20% क्वेश्चन हैं वो बाकी के चैप्टर से आएंगे, जो इसको मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। ये तीन, इन तीनों को तो पढ़ा दिया हूँ। बैंकिंग में थोड़ा सा कुछ पेजेस बचे हैं उसको हम लोग कर लेंगे, और बाकी इसको भी कंप्लीट कर लेंगे कल तक, कोशिश करेंगे कल तक इसको कर लें, है ना। थोड़ा फास्ट करेंगे, ठीक है, और थोड़ा मेहनत करेंगे और हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं। आज मुझे अभी नींद आ रही है, सोना है दोस्तों, फिर कल ऑफिस भी जाना है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो गॉड ब्लेस यू. देखते रहें इस लेक्चर को और चैनल सब्सक्राइब करें।
गॉड ब्लेस यू, पढ़ते रहे मन लगा के, ठीक है। सफल, सफल आप ज़रूर होंगे, बस इस चैनल को फॉलो करते रहिएगा, हंड्रेड परसेंट आपकी सफलता होगी, मैं लिख के देता हूँ, ठीक है। बस आप इसको अच्छे से पढ़िए, लेक्चर रिवाइज कीजिए, बार बार देखिए, और फिर हम लोग जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो आप क्वेश्चन भी अच्छे से, मैं जो भी बताऊंगा उसको आप ध्यान से सुनिएगा और फिर उसको रिवाइज भी कीजिएगा, ठीक है। अभी हमारे पास दो महीना है UPSC PRELIMS में और EPFO में सौ दिन से ऊपर है, तो हम लोग दोनों एग्जाम में क्वालिफाई करेंगे। इसी मंगल कामना के साथ आज, आज का जो लेक्चर यहीं एंड करता हूँ। थक गया हूँ, कल मिलते हैं दोस्तों, ठीक है। God bless you.